नमस्कार, स्वागत है आपका Study with I.S में। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे lexical word are content word. Lexical word का मीनिंग है कि जो इंडिपेंडेंट मीनिंग रखता हो, यानी अपनी खुद की मीनिंग रखता हो, अपना कोई अपना खुद का अर्थ रखता हो। जिसकी डिफिनीशन है those word who has same independent meaning according to dictionary, यानी डिक्शनरी के अकॉर्डिंग अपने इंडिपेंडेंट स्वतंत्र मीनिंग रखता हो, स्वतंत्र अर्थ रखता हो, उसको हम लेक्सिकल वर्ड रखते हैं। लेक्सिकल वर्ड कई प्रकार के हो सकते हैं, जैसे सिंगल वर्ड भी हो सकते हैं, वर्बल फ्रेज भी हो सकते हैं, टू वर्ड्स भी हो सकते हैं और आइटम्स भी हो सकते हैं। तो जैसे सिंगल वर्ड में है डॉग, एग्जाम्पल है डॉग, ये क्या है, सिंगल वर्ड है, इसकी जो है एक अपनी अलग मीनिंग है, यानी डॉग की मीनिंग जो है वो अलग है, इंडिपेंडेंट है। गेट आउट जैसे वर्बल फ्रेज है तो गेट आउट, इसकी भी एक अलग से मीनिंग होती है। गेट आउट या कम इन, ये क्या है, वर्बल फ्रेज है। और रेड लाइट है, रेड लाइट में टू वर्ड्स हैं, light, red light, red light का एक अलग ही अर्थ है, यानी रेड लाइट मतलब रेड लाइट ही होता है। या फिर है ट्रैफिक लाइट, ट्रैफिक लाइट का भी मीनिंग जो है वो अलग है, यानी दो वर्ड से बना है लेकिन ट्रैफिक लाइट ट्रैफिक लाइट ही होती है। और फिर आइटम्स हैं जैसे as well as, by the way, ये सब भी इनकी भी क्या है, एक अपनी मीनिंग होती है। एज सुन एज, यानी ऐसा कोई भी वर्ड हो जिनकी इंडिपेंडेंट मीनिंग होती है उसको हम लेक्सिकल वर्ड कहते हैं। जैसे और सारे एग्जाम्पल हैं, लव है, वोट है, बहुत सारे वर्ड्स जो हैं हम नहीं भी जानते होंगे लेकिन उनकी इंडिपेंडेंट मीनिंग होती है। प्रिंसिपल है, तो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे CTET में क्वेश्चन आया था which is lexical word, आपको चार ऑप्शन दे दिए गए थे।
ये था लव is the might. तो इसमें से क्या, कौन सा Laxical Word होगा? इसकी इंडिपेंडेंट मीनिंग है लव की, लव की इंडिपेंडेंट मीनिंग है, तो ये क्या हुआ? Laxical Word हुआ। और इन सब की इंडिपेंडेंट मीनिंग नहीं होती, ये सब सपोर्टिंग में लगते हैं, तो ये Laxical Word है।